देवरिया जिलादिकारी अखन प्रताप सिंग ने राष्ट्रिय पशु रोग मियंत्रन कार्यक्रम अंतरगत खुर्प का मुहप का टीका करन अभियान के तृतिय चरण का शुभारंब कैम्प कार्याले से जन्पत के समस्त बहू देश्य पशु चिकित्सा सचल वाहनों को टीका करन टीम सहत हरी जंडी दिखा कर किया इस तौरान जिलादिकारी ने कहा कि कार्यक्रम के अंतरगत जन्पत में सम्रत गोवनशिय एवं महिश्वनशिय पशु शुन्य चार माह से छोटे पशु तथा शुन्य आठ माह से अधिक के ग्यावन पशुँ को छोड़कर का टीका करन किया जाना है खुर्पका मोहपका एक विशानु जिनित संक्रामक रोग है जिसके संक्रमन से ग्रसित पशुँ को तेज बुखार मूह से लार गिरना मूह एवं पैरों में छाले पढ़ जाते हैं संक्रमित पशु धीरे-धीरे चारा खाना छोड़ देता है तथा दूद कम देने लगता है यदी समय पर इलाज नहीं होता है तो पशु की मौत भी हो जाती है इस रोग से बचाव हे तो मात्र टीका करन ही विकल्प है राश्ट्रिय पशु रोग नियंतरन कार्य क्रम केंद्र सरकार एवं पोशित वर राज्य सरकार द्वारा संचालित है उप्त टीका करन कार्य पशु पालकों के द्वार पर नहिशुल किया जाना है जिलाधिकारी ने कहा कि यह अभ्यान 31 जन्वरी 2024 तक 45 दिन तक संचालित किया जाना है टीका करन कार्य हितु 16 टीमों का गठन किया गया है जिनके द्वारा जन्पत के 16 विकास खंडों के कुल 4 लाग 30,900 पशुओं में टीका करण किया जाएगा पशुपालकों से उन्होंने अपील की है कि वे अभ्यान की दौरान टीका कर्मिकों का सहयोग करते हुए अपने पशुओं को टीका अवश्य लगवाएं